एक बार भगवान बुद्ध को एक सभा में भाशन करना था जब भाशन देने का समय हो गया तो बुद्ध आये और बिना कुछ बोले ही वहां से चले गए वहां पर तक करीबन 150 के करीब लोग बुद्ध को सुनने वाले थे दूसरे दिन तक करीबन 100 लोग थे पर फिर भगवान बुद्ध ने ऐसा ही किया बिना कुछ बोले वहां से चले गए इस बार 50 लोग कम हो गए थे तीसरे दिन 60 के करीब लोग थे महामानब बुद्ध आये, इधर उधर देखा और बिना कुछ बोले वहां से वापिस चले गए चौथा दिन हुआ तो कुछ लोग और कम हो गए तब भी भगवान बुद्ध कुछ नहीं बोले और वापस चले गए जब पांचवा दिन हुआ तो बुद्ध ने देखा कि सिर्फ 14 लोग थे महामानब बुद्ध उस दिन बोले और 14 लोग उनके साथ हो गए किसी ने महामानब बुद्ध को पूछा, आपने 4 दिन कुछ नहीं बोला इसका क्या कारण था, तब बुद्ध ने कहा मुझे भीर नहीं, काम करने वाले चाहिए थे यहां तो वो ही टिक सकेगा जिसमें धैर्य हो, जिसमें धैर्य था वो रह गए केवल भीर ज्यादा होने से कोई धर्म नहीं फैलता है समझने वाले चाहिए, तमाशा देखने वाले रोज इधर उधर ताक जाक करते हैं समझने वाला धीरज रखता है, कई लोगों को दुनिया का तमाशा अच्छा लगता है समझने वाला शायद एक हजार में एक ही वो ऐसा ही देखा जाता है